हेलो दोस्तों, जैसे कि आपने पिछले भाग में देखा, यहाँ रूपा को हॉस्पिटल ले जाया जा रहा है और यहाँ एंबुलेंस में राधा, चंदा, सोनम सभी बैठे हुए हैं। चलिए देखते हैं आगे की कहानी में क्या होता है। आ, राधा और चंदा बताओ ना, हम कब पहुँचने वाले हैं? मुझे बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा है, जल्दी बताओ हॉस्पिटल कब पहुँचेंगे हम? आ, आ, चंदा कुछ करो जल्दी से, मुझे बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा है, जल्दी करो, मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है। अरे रूपा बस थोड़ा सा सब्र कर लो, ठीक है ना, हम बस हॉस्पिटल पहुंचने वाले हैं, तुम चिंता मत करो, बस थोड़ी देर और, थोड़ी देर और सह लो। अरे हाँ रूपा तुम चिंता मत करो, हम बस हॉस्पिटल पहुंचने वाले हैं, देखो एम्बुलेंस में बैठकर हम हॉस्पिटल ही जा रहे हैं, तुम चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा। अरे आखिर हॉस्पिटल कहाँ है, कितनी दूर, मैं कब से यहाँ पर लेटी हुई हूँ, मुझे बहुत दर्द हो रहा है, जल्दी से मुझे हॉस्पिटल लेकर चलो, जल्दी चलो। पहली बात मुझे इस एम्बुलेंस में बैठना ही नहीं चाहिए था, जल्दी करो, आ, आ जल्दी करो। अरे राधा और चंदा प्लीज तुम ही कुछ करो, तुम दोनों भी तो माँ हो ना, तुम तो समझ ही सकती हो आखिर क्या हो रहा है मेरे साथ, जल्दी करो। आ, अरे पता नहीं हम हॉस्पिटल कब पहुँचेंगे, रूपा आंटी को तो बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा है। चलो चलो मैं ही देखती हूँ हॉस्पिटल दिख रहा है यहाँ से कि नहीं, चलो देखती हूँ। अरे हॉस्पिटल तो बहुत ही दूर है। अरे अरे सोनम तुम क्या कर रही हो, इतना ज्यादा बाहर मुंडी नहीं निकालते हैं, चलो इधर आओ। अरे मम्मी माफ कर दीजिए। अरे क्या सोनम बेटा ऐसा नहीं करते हैं, तुम बिना मुझे डरा ही देती हो। अरे मम्मी मुझे माफ कर दीजिए, वो क्या है ना, मुझे रूपा आंटी के लिए बहुत ही बुरा लग रहा है, पता नहीं हॉस्पिटल कब आएगा। सॉरी मम्मी अब नहीं करूंगी। अच्छा ठीक है सोनम, कोई बात नहीं। अरे दीदी हम कितने देर से चल रहे हैं, लेकिन देखो तो हॉस्पिटल अभी तक नहीं आया। अरे ड्राइवर भैया सुनिए ना, हॉस्पिटल कहाँ पर है? अरे अरे मैडम थोड़ी देर और रुक जाइए, बस हम पहुंचने ही वाले हैं, बस दो किलोमीटर। आप चिंता मत कीजिए, हम दस पंद्रह मिनट में एकदम से पहुंच जाएंगे। देखिए ना कितना ज्यादा ट्रैफिक है, इसलिए लेट हो रहा है। और आप लोग प्लीज पीछे पेशेंट को परेशान मत करिएगा, ठीक है ना, उनको काम डाउन रखिए। चलो चलो मैं जल्दी से चलता हूँ, चलो एकदम फास्ट भगाता हूँ। अरे अरे ये क्या है, अरे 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 ये क्या भाई साहब, आपने एम्बुलेंस क्यों रोक दिया? आपको पता है ना इसके अंदर एक पेशेंट है, एक गर्भवती महिला है, जल्दी से चलाइए ना, आपने क्यों रोक दिया एम्बुलेंस? अरे हाँ दीदी देखिए ना रूपा को कितना ज्यादा दर्द हो रहा है। आ, आ अरे चंदा आखिर एम्बुलेंस क्यों रुक गई, जल्दी बताओ ना, मुझे बहुत ही ज्यादा दर्द हो रहा है। लगता है इस एम्बुलेंस वाले का मैंने कुछ बिगाड़ा है पिछले जन्म में, इसलिए मुझसे ऐसा बदला ले रहे हैं। मुझे इस एम्बुलेंस में बैठना ही नहीं चाहिए था। अरे आखिर ये एम्बुलेंस के सामने क्या है, चलो मैं बाहर जाकर देखता हूँ। अरे मैडम मैडम मुझे माफ कर दीजिए, वो क्या है ना एम्बुलेंस के सामने कुछ तो आया है बाहर, मुझे देखना पड़ेगा बाहर जाकर।
अरे क्या भाई साहब, ठीक है जल्दी कीजिए जल्दी कीजिए, हमें बहुत ही जल्दी हॉस्पिटल पहुंचना है। क्या कहा, रास्ते में कुछ आ गया है? अरे अच्छा अच्छा ठीक है भैया, आप जाकर देख लीजिए क्या है आखिर बाहर। अरे हाँ हाँ मैडम ठीक है, मैं अभी जाकर देखता हूँ, आप सब यहीं पर रुकिए, चलो देखता हूँ। अरे अरे ये क्या, ये तो एक छोटा सा बच्चा है, आखिर यहाँ पर क्या कर रहा है? ए मम्मा मम्मा कहाँ पर हो आप? मम्मा है, है मम्मा मम्मा है, मम्मी बचाओ है। हाँ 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 मम्मी मम्मी बचाओ मम्मी। अरे ये क्या, ये तो छोटा सा बच्चा है, ये तो मम्मी मम्मी चिल्ला रहा है, आखिर इसकी मम्मी कहाँ पर है? अरे बेटा तुम्हारी मम्मी कहाँ पर है? तुम यहाँ पर अकेले क्या कर रहे हो? और इसे गाड़ी के सामने अचानक से नहीं आना चाहिए, तुम्हें पता है ना? अरे मम्मी, अरे अरे यहाँ पर है, बोला मैं इसे कहाँ कहाँ नहीं ढूंढ रही थी। अरे भैया प्लीज मुझे माफ कर दीजिए, माफ कर दीजिए, मेरी गलती है, वो क्या है ना मेरा बेटा यहाँ वहाँ भाग जाता है, माफ कर दीजिए। अरे अच्छा ठीक है ठीक है, लेकिन अपने बच्चे का थोड़ा ख्याल रखा करो भाई, अभी मेरे गाड़ी के सामने आ जाता। अरे हाँ हाँ ठीक है। अरे पता नहीं कैसे कैसे लोग आ जाते हैं, अपने बच्चों का ख्याल भी नहीं रखते हैं। अरे आखिर ये भैया कहाँ पर चले गए, अभी तक नहीं आए, देखो तो कोई टेंशन वेंशन नहीं है। अरे अंकल आप क्या कर रहे हैं, जल्दी से आइए। अरे अरे हाँ हाँ बेटा मैं अभी आता हूँ, सॉरी सॉरी, मैं तो भूल ही गया था इसके बारे में, चलो चलो जल्दी से जाता हूँ। आ, आ, अरे मुझे जल्दी से कोई हॉस्पिटल ले चलो। कोई बात नहीं, मुझे यहीं पर उतार दो, मैं अकेले ही हॉस्पिटल चली जाऊंगी, मुझे कोई बचाओ। हाँ बहुत ही दर्द हो रहा है। आ, आ, चंदा चंदा। अरे नहीं देखो तो लगता है आंटी को बहुत ही दर्द हो रहा है, हमें जल्दी से चलना चाहिए मम्मी। अरे हाँ हाँ सोनम, लेकिन देखो तो ये ड्राइवर कितना ज्यादा टाइम लगा रहा है, इसे पता है कि गाड़ी में गर्भवती महिला है फिर भी ऐसा कर रहा है। अरे नहीं, हमें जल्दी पहुंचना पड़ेगा। अरे हाँ दीदी आप सही कह रही हैं, ड्राइवर तो सच में एक नंबर का लापरवाह है, देखो तो इसे कोई फिक्र ही नहीं है, पता नहीं कहाँ से आ गया है। आह, आह, मैं क्या करूँ? अरे अरे मुझे माफ कर दीजिए मैडम, मैं आ गया। आह, चलो आप सब चिंता मत कीजिए, मैं अभी आप सबको हॉस्पिटल पहुंचा देता हूँ। चलो चलो फुल स्पीड में जाना पड़ेगा तभी हम जल्दी हॉस्पिटल पहुंच पाएंगे। चलो जल्दी जल्दी चलाता हूँ भाई, मुझे माफ कर दीजिए देरी के लिए। चलो चलो चलता हूँ। आह, आ, अरे चंदा लगता है मेरी डिलीवरी यहीं पर करनी पड़ेगी, जल्दी से कुछ करो। आ, आ, चंदा जल्दी करो कुछ। और यहाँ रूपा को बहुत ही ज्यादा दर्द हो रहा होता है। अरे अरे रूपा तुम चिंता मत करो, हम अभी जल्दी ही पहुंचने वाले हैं। आ, आ, अरे रूपा तुम बस हिम्मत से काम लो, ठीक है ना, आगे सब कुछ सही हो जाएगा, तुम चिंता मत करो। अरे ड्राइवर प्लीज जल्दी से लेकर चलो, तुम आखिर क्या कर रहे हो, आखिर इतने टाइम कैसे लग गई इसे बाहर। चलो चलो जल्दी चलो, इसे बहुत ही ज्यादा दर्द हो रहा है, चलो जल्दी करो।
अरे हाँ रूपा दीदी एकदम सही कह रही है, तुम बस थोड़ा सा सब्र से काम लो, आगे चल के सब ठीक हो जाएगा। इतना दर्द तो सहना ही पड़ेगा, तुम चिंता मत करो। हॉस्पिटल बस यही पास में ही है, हम बस पहुंचने वाले हैं, हम सब तुम्हारे साथ हैं। अरे आ, हाँ हाँ राधा और चंदा, मुझे तुम पर एकदम विश्वास है। चलो चलो जल्दी से लेकर चलो मुझे, प्लीज जल्दी से लेकर चलो। अरे हाँ हाँ मैम, हम बस पहुंचने ही वाले हैं। और यहाँ पर ड्राइवर जल्दी जल्दी अपनी गाड़ी भगा रहा होता है। अरे हाँ और फास्ट चलाओ, और फास्ट चलाओ, हमें जल्दी से हॉस्पिटल पहुंचना पड़ेगा। अरे हाँ हाँ सोनम सही कह रही है, हमें और ज्यादा फास्ट जाना पड़ेगा। रूपा तुम चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा, हम बस पहुंचने ही वाले हैं, बस थोड़ी देर और। अरे हाँ मैडम मैं चला रहा हूँ, ठीक है चलो चलो चलते हैं। अरे अरे ये क्या, अरे अरे आह, अरे मम्मी ड्राइवर ने तो फिर से गाड़ी रोक दी। अरे भाई अब क्या हो गया, तुमने क्यों गाड़ी रोक दी? तुम्हें बिल्कुल भी चिंता नहीं है कि यहाँ पे एक गर्भवती महिला बैठी है और उसे दर्द हो रहा है और तुम बार बार गाड़ी रुकाई जा रहे हो, आखिर क्या बात है? अरे आखिर मैंने इस ड्राइवर का क्या बिगाड़ा है, ये सीधे सीधे मुझे हॉस्पिटल क्यों नहीं पहुंचा रहा है? थोड़ा जल्दी करो। अरे अरे मैडम मुझे माफ कर दीजिए, पता नहीं गाड़ी अपने आप ही रुक गई। अरे कहीं कहीं टायर तो नहीं पंक्चर हो गया है? क्या टायर पंक्चर हो गया है? अरे रुकिए रुकिए मैडम, मैं अभी जाकर देखता हूँ। चलो जाकर देखता हूँ आखिर क्या हुआ है। अरे अरे ये क्या, ये तो सच में पंक्चर हो गया है। अब इसका पंक्चर बनाने में तो बहुत ही ज़्यादा टाइम लगेगा और यहाँ पर तो एक भी गैरेज भी नहीं है, कम से कम दो तीन घंटा तो लगेगा ही। अरे नहीं मैं तो फंस गया बहुत ही, अब क्या करूँ? अरे भाई साहब क्या हो गया आखिर? अरे भैया क्या हुआ है, जल्दी से बताओ, आखिर क्यों गाड़ी रोकी आपने? अरे अरे मैडम वो क्या है ना, ये वाला चक्का जो है ना, ये वाला चक्का एकदम से पंक्चर हो गया है और इसे बनाने में दो तीन घंटे लगेंगे, मुझे माफ कर दीजिए। अरे क्या मतलब तुम्हें माफ करो, दो तीन मिनट का तो काम है दूसरा चक्का लगाने का। अरे वो मैडम वो क्या है ना, वही तो मेरे पास दूसरा चक्का नहीं है, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ। क्या कहा, दूसरा चक्का नहीं है? अरे नहीं ये तो सच में तुमने बहुत ही गड़बड़ वाली काम कर दी, अब हम क्या करें आखिर? अरे मैडम अब मैं क्या बताऊं, मुझे माफ कर दीजिए, अब सब ऊपर वाले के हाथ में है। अरे ऐसा मत बोलो, हमें कुछ करना पड़ेगा, वो बहुत ही तो दर्द में है, तुमने देखा है ना। अरे लेकिन मैडम मुझे माफ कर दीजिए। अरे नहीं हॉस्पिटल तो ज्यादा दूर नहीं है, हम एक काम कर सकते हैं, स्ट्रेचर के ऊपर ही उन्हें लेकर चलते हैं, हॉस्पिटल पहुंच जाएंगे हम। अरे हाँ हाँ ठीक है ठीक है, चलो जल्दी चलो जल्दी चलो। अरे वो क्या है ना राधा, गाड़ी पंक्चर हो गई है, अब हमें रूपा को पैदल ही लेकर जाना पड़ेगा, ठीक है ना? चलो चलो जल्दी जल्दी उतरो, हमें जल्दी जाना पड़ेगा। अरे क्या दीदी पंक्चर, अरे नहीं, अरे पंक्चर, अरे नहीं अब तो आंटी को और दर्द होगा। अरे नहीं सोनम ऐसा कुछ भी नहीं है, हॉस्पिटल बस दो तीन मिनट पे ही है, चलो चलो जल्दी जल्दी उतरो, हमें जल्दी करना पड़ेगा, ठीक है ना? अरे हाँ हाँ दीदी ठीक है, चलिए चलिए जल्दी चलिए। अच्छा ठीक है मैं भी आ रही हूँ, चलो चलो।
अरे ये सब क्या हो रहा है, जल्दी हॉस्पिटल लेकर चलो मुझे, जल्दी करो। अरे हाँ हाँ तुम चिंता मत करो, हम बस हॉस्पिटल पहुंचने वाले हैं। चलो चलो सोनम तुम भी जल्दी से आ जाओ। अच्छा ठीक है आंटी। और यहाँ पर सभी हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं। अरे डॉक्टर ये लीजिए, नई पेशेंट है। चलो चलो सोनम हम हॉस्पिटल पहुंच गए हैं, चलो जल्दी से। दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।